नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. dainikrashifal सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 25 जनवरी 2024 गुरुवार का दिन है। पौष माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि और नक्षत्र है पुष्य। प्रीति नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बारह से दोपहर बारह चौवन तक। राहु काल का समय दोपहर एक तीस से शाम तीन बजे तक। राहु काल के समय में कोई भी नहीं और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। तो वृश्चिक वालों, आज का दिन आपके लिए ठीक है। आज बकाया वसूली के प्रयास आपके सफल होंगे। नौकरी में सुकून है। जल्दबाजी में बस आवश्यक वस्तु कुछ खो ना जाए, गुम ना हो जाए, इसका ध्यान रखिएगा और किसी भी तरह का विवाद से दूर रहिएगा। वैसे तो महत्वपूर्ण कार्य आज रुक सकता है, बेवजह की चिंताएँ थोड़ी है और अगर वाहन खुद से चलाते हैं तब सावधानी से चलाइएगा। भाग्य का साथ कुछ मामलों में मिलेगा। आगे बढ़ने के लिए कुछ नया सीखेंगे भी और तरक्की के नए अवसर मिल रहे हैं। हालाँकि कोई नया काम शुरू करने की योजना भी बनाते नजर आएँगे। माता पिता का आशीर्वाद से हर कार्य बनेगा। स्वास्थ्य के मामलों में आज ठीक है। मन में शांति प्रसन्नता के भाव रहेंगे। शैक्षणिक कार्यों में सुखद परिणाम मिलेंगे। शोध आदि कार्यों के लिए खासकर जो विद्यार्थी हैं, हो सकता है आप स्थान परिवर्तन करें। नौकरी में अफसरों का सपोर्ट मिलेगा और आज के दिन तरक्की के मार्ग भी बनते नजर आएँगे। आप अपने लिए कुछ खास करना चाहते हैं तो दिन उत्तम है और जिम्मेदारी बढ़ेगी, तो आप उसको निभाएंगे भी। राजनीति में किस्मत आजमा रहे हैं तो आज समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। पारिवारिक रिश्ते बढ़िया रहेंगे। माता पिता की सलाह अब आपके भविष्य के लिए फायदेमंद रहेगी, इसलिए अपनों की बातों को जरूर आप मानें। दूसरों के मामलों में हस्तक्षेप आज मत कीजिएगा, नहीं तो ससुराल पक्ष से रिश्ते खराब हो जाएंगे। और दिन की शुरुआत किसी अच्छी खबर से होगी। अपनी बुद्धि चतुराई से समस्याओं का समाधान आसानी से आज आप निकाल लेंगे। वैसे तो देखिए, अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं तो आपका व्यक्तित्व ही ऐसा है कि हर कोई आपकी तरफ आकर्षित हो जाता है कि, लेकिन आप अपनी भावनाएं उन्हें आपके बारे में सोचने के लिए मजबूर करती हैं। थोड़ा सा आपको भी आगे बढ़ना होगा। वैसे एक साधारण सा चैट भी दिल में जगह बनाने में मदद करेगी। कहने का तात्पर्य आज लव लाइफ अच्छा है। छोटा सा समय भी देते हैं, थोड़ा सा समय तो भी सुकून है। ईमानदारी से अगर आज कार्य करें, खासकर जो व्यापारी भाई हैं, तो अथक प्रयास, आपका प्रयास बड़ी सफलता देगा। प्रेम करने वालों के लिए तो अच्छा है, लेकिन आपके स्वास्थ्य की बात करें, थोड़ा सा दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज और थोड़ा अपने लिए आराम का वक्त भी निकालिएगा। आपकी बौद्धिक क्षमता उच्च स्तर पर रहेगी। जटिल से जटिल परेशानियों को आसानी से बाहर कर आप निकल आएंगे, परेशानी समाप्त हो जाएगी। और इस समय अनोखा दृष्टिकोण निश्चित रूप से आपको सफलता देगा। दोपहर के बाद से आपका समय ज़्यादा अनुकूल है, याद रखिए। और वैसे तो आज के दिन शाम को आपको बस थोड़ा धैर्य रखना है। शाम से लेकर रात तक धैर्य प्रतिभा से शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे। अगर कोई सरकार से संबंधित मामला लंबित है उसमें सफलता प्राप्त होगी। आपका शुभ रंग रहेगा आज सुनहरा, भाग्य साथ निभाएगा पैंसठ प्रतिशत, भाग्यांक आपका चार है।
तो लव लाइफ तो अच्छा है, जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई पे फोकस बनाए रखें। अभी तक जो भी आपने समय बर्बाद किए है ना, वो आपको बहुत टीस देगा, इसलिए अभी भी कुछ नहीं हुआ है, समय का सदुपयोग करें। स्वास्थ्य के मामलों में लापरवाह नहीं होना, व्यवसायी भाइयों को जरूरत से ज़्यादा उधार देना आज नहीं रहेगा आपके लिए सही, पक्का लॉस होगा, ध्यान रखिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं, धन्यवाद।